थ्योरेटिकल क्वेश्चंस तो बहुत अच्छे से बन जा रहे हैं, बट जब बात आती है केस स्टडी पे तो वो वाले क्वेश्चंस तो बिल्कुल बन ही नहीं रहे हैं। आंसर तो दूर की बात है, हमें तो यही समझ नहीं आ रहा है कि कौन से चैप्टर की यहाँ पे बात करी जा रही है। अब सिंपल सी बात है, केस स्टडी क्यों नहीं बन रही है? हर वीडियो में तुम्हारे कमेंट यही है कि दीदी केस स्टडी नहीं बन रही है, केस स्टडी पे वीडियो बना दो, केस स्टडी कैसे करी जाए। सिंपल आंसर कि तुम्हारा माइंड वो लॉजिकल रीजनिंग के लिए, वो क्रिटिकल एनालिसिस के लिए रेडी नहीं है। अभी टाइम है क्योंकि सी यू ई टी में क्वेश्चन इसी टाइप के आएंगे। सी यू ई टी से फोकस अपना मत हटाओ, तुम्हारा फोकस सी यू ई टी पर ही होना चाहिए। अभी से टाइम है, सितंबर का महीना है, कर लोगे धीरे, बस बात यहाँ पे आती है प्रैक्टिस की। सो हियर आर फाइव पॉइंट्स कि कैसे तुम अपने क्रिटिकल एनालिसिस को इम्प्रूव कर सकते हो, which will directly help you in case study for your board exams and parallelly for CUET. So क्या पॉइंट्स हैं, क्या इसकी तरीके। अब सबसे पहले तो जो क्रिटिकल रीडिंग वाला पोर्शन होता है उसको प्रैक्टिस करो। यहाँ पे हम सिर्फ रीडिंग की ही बात कर रहे हैं, हम कोई हाई फाई बात नहीं कर रहे कि क्वेश्चन लगाओ प्रैक्टिस करते जाओ। सिर्फ बात यहाँ पे स्पेसिफिकली हो रही है रीडिंग की, स्पेसिफिकली बात हो रही है रीडिंग की। रीडिंग पे फोकस रखो, क्रिटिकल थिंकिंग वाली रीडिंग पे फोकस रखो। थोड़ा लॉजिक, थोड़ा क्रिटिकल एनालिसिस खुद ही बिल्ड होगा। इसके बाद जो प्रॉब्लम्स तुम पढ़ते हो ना, उनको ब्रेक डाउन करो। पहले भी बोली है मैंने ये चीज़ कि जो प्रॉब्लम्स हैं उनको एज अ बल्क मत देखो, उनको छोटे छोटे चंक्स में देखो, उनको छोटे छोटे बिट्स एंड पीसेस में देखो, विच विल हेल्प यू कि केस स्टडी को हम कैसे सोल्यूशन की तरफ ले जा पाए, क्योंकि एंड में बात सिर्फ सोल्यूशन की ही आती है। एंड इसी के साथ जब तुम लॉजिक सीखोगे, लॉजिकल प्रेजेंटेशन सीखोगे, एंड वो आएगा इसी से ही, क्रिटिकल रीडिंग की प्रैक्टिस से ही तुम्हारा लॉजिक डेवलप होगा एंड आर्ग्यूमेंटेशन डेवलप होगा। सो तुम्हारी केस स्टडी भी सॉल्व हो जाएगी, पर तुम्हारी जो कॉलेजेस में अप्रोच रहेगी, तुम जब बड़े हो जाओगे तुम्हारी कॉलेज में जो अप्रोच रहेगी वो भी तुम्हें डेवलप होती हुई दिखेगी। सो एज अ टीनेजर अभी केस स्टडी तो ठीक है, वो तो तुम्हें मार्क्स दिलाएगी, but critical thinking for your life ahead is very important and इसको प्रैक्टिस में लाना अभी से ही स्टार्ट कर दो, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब एक सिंपल सी एडवाइस, ये मैंने यहाँ पे शायद इंक्लूड कर दी, बट मेरे को लगा इसको अभी बताना बहुत नेसेसरी है। थोड़ा ये चीज़ ऑफ टॉपिक जा सकती है, बट ये केस स्टडी के लिए भी बैठती है एंड ये बैठती है तुम्हारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस के लिए भी। जब तक तुम दूसरे को नहीं पढ़ाओगे, अब दूसरे को ज़रूरी नहीं है सिर्फ अपने बैचमेट्स को पढ़ाओ, जो टॉपिक तुम कवर कर लो दूसरे वाले को पढ़ाने का ट्राई करो, तुम्हारा कॉन्सेप्ट जो उसमें फिनोमिनली बिल्ड होगा ना, वो चीज़ तुम्हें हेल्प करेगी केस स्टडी में भी एंड थ्योरी में भी। सो, अगर कोई टॉपिक तुम्हारा हो गया एंड मे बी तुम्हारे फ्रेंड को नीड है, तो उसको जाके वो टॉपिक थोड़ा सा समझाओ, उसको पढ़ाओ, तो तुम्हें अपना कॉन्फिडेंस बूस्ट होता हुआ भी दिखेगा, तुम्हें दिखेगा कि हाँ मैंने भी पढ़ लिया है, एंड तुम्हारा कॉन्सेप्ट वहाँ पे बिल्ड हो जाएगा, क्योंकि तुम किसी को गलत नहीं पढ़ाओगे, तुम पढ़ के ही उसको पढ़ाओगे ना, सो टीच अदर्स एंड इससे तुम्हारा कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा, इससे तुम्हारा लॉजिक भी डेवलप होगा, तुम्हारे कॉन्सेप्ट्स भी बिल्ड होते जाएंगे। एंड लास्ट आता है कि सॉल्यूशन ढूंढना है अगर किसी केस स्टडी में, तो पूरी जो सिचुएशन है, पूरा जो सॉल्यूशन निकल सकता है उसको विजुअलाइज करो, उसको एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन दो एंड उसको फिर देखो कि उसमें लॉजिक बैठ रहा है कि नहीं। इरैशनल चीज़ों से थोड़ा सा परे हो जाओ, थोड़ा सा दूर हो जाओ एंड लॉजिक के ऊपर काम करो। कैसे केस स्टडी नहीं बनती है, I am sure फिर केस स्टडी बनना डेफिनेटली स्टार्ट हो जाएगी। अभी भी कोई अगर डाउट है केस स्टडी के रिगार्डिंग तो कमेंट करके बताओ, वीडियोस आती रहेंगी। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।